नमस्कार मित्रों, आप सभी का UPSC IAS exams यानी कि तपस्वी IAS में बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा जो वीडियो लेक्चर है उसका टॉपिक है धम्म ऑफ अशोक, यानी कि जो अशोका की जो धम्म पॉलिसी थी उसके बारे में आज हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ आज हम देखेंगे कि ये जो माइटी Maurya Empire है उसका पतन क्यों और कैसी परिस्थितियों के कारण हुआ उसके बारे में भी आज हम इस वीडियो लेक्चर में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अशोका के ऊपर थोड़ा को और यू ले लेते हैं। अशोका जो कि बिंदुसार और उनके पिता का नाम था बिंदुसार और उनकी माता का नाम था सुभद्रांगी, जो कि लास्ट ग्रेट Maurya Empire है। उसके बाद अशोका की मृत्यु के बाद जो Maurya Empire है पूरा का पूरा कुछ 40 या 50 सालों में ही पूरा का पूरा Maurya Empire है वो कोलैप्स कर गया। वो सबसे पहले अपने पिता के काल में वो उज्जैन और तक्षशिला, जो कि Maurya Empire का ही एक प्रांत कह सकते हैं, वहाँ के वो गवर्नर या कहे तो एज ए वाइसरॉय भी वहाँ पर सर्विस दे चुके हैं। उन्होंने Maurya Empire की मगध की पाटलिपुत्र की गद्दी कब संभाली? 268 या फिर 269 बीसी में वो Maurya Empire की पूरी बागडोर अपने हाथ में संभाली। और उसकी, उनकी जो पत्नी है उनका नाम है विदिशा, जो कि उज्जैन, उज्जैन की राजकुमारी थी और साथ ही साथ उनकी दूसरी दो पत्नियां भी थी। और उनके पुत्र है उसमें जो महेंद्र है उसके बारे में भी कुछ जो टैक्स है ब्राह्मणिकल टैक्स उसमें दिए गए। साथ ही साथ ये जो श्रीलंका के जो कैनोनिकल टैक्स है दीपवंश और महावंश जैसे उसमें भी ये दिए गए हैं। और उनके एक, एक पुत्र है महेंद्र, जो कि श्रीलंका, श्रीलंका में एज ए मिशनरी उनको भेजा गया था। उसके बाद तीवर, जो कि अकेले ऐसे पुत्र है जिसका इस इंस्क्रिप्शन में उनको रिफर किया गया है। उसके बाद है कुणाल, तालुक और ये सब है वो अशोका के वेल नोन पुत्र है जितने जिनके बारे में जो टेक्स्ट है उसमें लिखा गया है। और उनकी दो बेटियां भी थी, संघमित्रा और चारुमती। ये जो संघमित्रा है उस उनको और उनके भाई जो महेंद्र है उनको ही श्रीलंका में बुद्ध धर्म का और अपना जो अशोका है उनका जो धर्म है उनका प्रचार करने के लिए वहां पर भेजा था। अब देखते हैं उनकी जीवन काल की कुछ जो घटनाएं थे। उसके जीवन काल की सबसे महत्वपूर्ण घटना है वो है कलिंग का युद्ध। अपने, अपने शासन के नौवें वर्ष में उन्होंने कलिंग, जो कि पहले नंद साम्राज्य का एक पार्ट था, लेकिन जब चंद्रगुप्त मौर्य और नंद साम्राज्य के बीच जो लड़ाई हुई थी तब वो इंडिपेंडेंट हो गया था। तो उसको फिर से मिलाने के लिए सम्राट अशोक ने उसके ऊपर अटैक कर दिया और अटैक कर दिया था। और कलिंग युद्ध में भारी क्षति के कारण ही अशोका ने यह जो धम्म पॉलिसी है वो अपनाई है। और इस कलिंग युद्ध और अपनी पॉलिसीज इन सब के बारे में उन्होंने थर्टीन जो रॉक एडिक्ट है उसमें ये सब बातें वहाँ पर लिखी गई है। और उसके बाद जो कि कलिंग युद्ध के बाद जो अशोका है उनकी पूरी की पूरी जो पॉलिसी है उसमें काफ़ी बदलाव आ गया। उन्होंने जो बौद्ध धर्म है उनका पालन करना शुरू कर दिया। जो उपगुप्त मोंग है, उपगुप्त, उपगुप्त नाम के एक जो साधु है, बुद्ध साधु, बुद्धिस्ट मोंग, उनके प्रभाव में आकर उनके वो शिष्य बन गए, जो कि पहले चंड अशोक के नाम से जाने जाते थे, अब धम्म अशोक के नाम से वो जाने लगे। और सम्राट अशोक का जो दूसरा नाम था, जो कि काफ़ी ऐसी जो इंस्क्रिप्शन है, सब इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है, साथ ही साथ जो चाइनीज पिलग्रिम्स और साथ ही साथ जो दूसरे टेक्स्ट है, कैनोनिकल टेक्स्ट, उसमें भी उनके नाम को देवानाम प्रियदर्शी के रूप में उनको दिखाया गया है। और ये जो कलिंग, वो कलिंग की जो लड़ाई हुई थी उसके बाद ही उन्होंने धम्म की पॉलिसी वो अपनाई। पहले उनकी पॉलिसी, उनके राज्य का जो मोटो था वो भेरीघोष था, और अब ये जो हो गया है वो धम्म घोष हो गया है। माफ कीजिएगा, यहाँ मैंने भेरी घोष लिख गया है, ये गलत है, यहाँ पर धम्म घोष है। पहले युद्ध घो, युद्ध घोष यानी या कहे जो भेरी घोष है, उनका पहले राज्य पालन करता था, अब पूरी तरह से वो धम्म घोष का ही पालन करेंगे। तो अब देखते हैं अशोका के जो धम्म है उसके बारे में। सबसे पहले जो धम्म है उसका मतलब क्या है उसके बारे में देखते हैं। ये जो धम्म है वो एक प्राकृत वर्ड है जो कि संस्कृत वर्ड धर्म से लिया गया है। अभी हम जो सेक्ट या फिर जो धर्म कहते थे, ये धर्म का ही एक प्राकृत रूप है। ये धर्म है उसका मतलब है क्या है कि आपकी जो मॉरल लाइफ है, ड्यूटी है, राइटसनेस और रिलीजन और पीटी, इन सब का मतलब, इन सबको ही धर्म के रूप में देखा जाता है। और अशोका का जो धम्म है वो है या, उसको मॉरल कोड ऑफ लाइफ भी कह सकते हैं। साथ ही साथ अशोका का जो धम्म है मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट या कहे तो वे ऑफ लाइफ भी आप उसको कह सकते हैं। आइडियल और जो कि मोर आइडियलिस्टिक और प्रैक्टिस में भी काफ़ी वो इजीली था, इसलिए भी ये जो धम्म पॉलिसी है उसका काफ़ी उनको प्रोपोगेट किया गया है। अब देखें तो अशोका के धम्म के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो लिटरेरी सोर्सेस कौन कौन से है, इसमें पहले आता है ये दिव्यदान, अवदान, मंजूश्री और अमूलकल्प, ये सब बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। साथ ही साथ जो वैदिक टेक्स्ट देखे तो उसमें पुराण है, और कुछ जो जैन टेक्स्ट है उसमें भी इसके, उनके द्वारा ये जो अशोका की जो धम्म पॉलिसी है उसके ऊपर उनमें टिप्पणी या फिर लिखा गया है। उनकी जो रिलीजियस पॉलिसी है उसमें भी ये लिखा गया है। और साथ ही साथ श्रीलंका का जो पाली लिटरेचर है, दीपवंश और महावंश, उसमें भी अशोका की जो ये धम्म पॉलिसी है, रिलीजियस पॉलिसी है, उसके बारे में लिखा गया है। और साथ ही साथ सबसे बड़ा और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट कोई जो सोर्सेस हो जाता है तो ये थर्टी फोर जो लिथिक रिकॉर्ड्स है अशोका के इंस्क्रिप्शन है, रॉक इंस्क्रिप्शन, पिलर इंस्क्रिप्शन, ये सब मोस्ट इम्पोर्टेंट धम्म, अशोका के जो धम्म पॉलिसी है उसको पढ़ने के लिए ये सब मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब देखते हैं कि जो धम्म है, सबसे पहले जब ये युद्ध, कलिंग का ये युद्ध खत्म हुआ तब उन्होंने बुद्ध धर्म अपनाया, तो सबसे पहले ही उन्होंने धम्म का ये कॉन्सेप्ट उनके दिमाग में आया। सबसे पहले उन्होंने अपने आप से ये प्रश्न किया, ये सब उसका जो दूसरा एडिक्ट है उसमें किया गया है कि उन्होंने खुद से ही पूछा कि धम्म है वो क्या है, तो तब उन्होंने उसी जो सेकंड एडिक्ट है उस, उसमें भी उन्होंने ही आंसर लिखा है कि अप, अपासिनवे बहुकायने दया दाने सचे सचे, यानी कि जो sin, many good deeds, charity, donation, truthfulness और प्योरिटी, ये सब है। इन सबको ही ये जो धम्म है उसमें ये सब बातें आती है कि आपका आचरण है वो अच्छा होना चाहिए, आप दान भी देने चाहिए, चैरिटी करनी चाहिए, आपको डोनेशन देना चाहिए, आपको सच्चाई और आपकी जो पवित्रता है, ये सब बातें हैं वो धम्म में लिखी जाती है, जो धम्म है उसमें कंसिडर की जाती है। और साथ ही साथ उन्होंने कुछ ऐसी जो, जो बातें लिखी है, यानी कि ऐसे जो कुछ एक्ट है उसको असीनवास, उन, असीनवास उनको यानी कि जो बैड डीड्स अब उनको कह सकते हैं कि बैड डीड्स कौन कौन सी है। उसने उन्होंने कहा कि जो ईर्ष्या है वो क्रोध है, निथुल्य, चांडीय और माने, यानी कि ये सब एंगर, क्रुएल्टी, फ्यूरी, प्राइड, ये सब है वो उनको असीनवास कहा गया है कि जब आप धम्म को फॉलो करते हैं तो ये सब बातें आपको छोड़नी होगी। वो अशोका का जो धम्म है उसमें उनका जो कोई मेन बेस है तो वो है नॉन वायलेंस। वो हमेशा ही कलिंग वॉर के बाद में उन्होंने अहिंसा को ज़्यादा प्राधान्य दिया है। वो नॉन वायलेंस के ऊपर ज़्यादा वो उनको इंस्क्रिप्शन उनमें नॉन वायलेंस के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया है। ये जो नॉन वायलेंस की वाली बात है वो थर्ड, फोर्थ और इलेवेंथ रॉक एडिक्ट है उसमें ये लिखा गया है।
उसके बाद जो ये नॉन वायलेंस के हुआ है तो वो उन्होंने अपना अपना, अपना जो चाल चलन है और जो डेली रूटीन है उसमें भी चेंजेस लाए। सब पे सब पहले तो उन हजारों की तादाद में उनका जो किचन है वहाँ पर प्राणियों का कत्ल किया जाता था उनके भोजन के लिए, लेकिन अब सिर्फ दो मोर और वन डियर यानी कि एक हिरण को ही उसमें उसको मारा जाएगा भोजन के लिए। तो उसको उन, उनके खान पान में भी काफ़ी चेंजेस आया और उन्होंने अपने जो साम्राज्य है उसमें भी ये सब बातें हैं वो फैलाना शुरू कर दिया। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अपना जो सातवां जो रॉक एडिक्ट है उसमें उन्होंने कहा है कि जो राज्य है वो सिर्फ और सिर्फ धम्म को ही प्रोपोगेट नहीं करेगा, सिर्फ और सिर्फ जो धम्म है उसको ही फायदा नहीं देगा। जो उनकी यूनिवर्सल टॉलरेंट पॉलिसी है यानी कि जो सब धर्म है वो बराबर है, उन्होंने आजीविक धर्म है, साथ ही साथ जो ब्राह्मणिकल या फिर वैदिक धर्म है उनको ही उतना ही सम्मान और उतने ही फ्रीडम दी जितनी की वो धम्म को फ्रीडम देते थे, वो इन सबको ही उतना ही जो दान है वो देते थे। उसके बाद उनकी जो पहले युद्ध विजय की पॉलिसी थी वो अब धम्म विजय की जो पॉलिसी है उसमें बदल गई है। धम्म विजय है वो अशोका के जो धम्म पॉलिसी है उसका मोस्ट जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट भी कहा जाता है वो धम्म विजय है। वो <clears throat> उन्होंने जो पहले मिलिट्री से कॉन्क्वेस्ट की जाती थी वो अब धर्म या फिर जो कहे तो आपके मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट इन सबसे ही अब दूसरे देशों के ऊपर विजय प्राप्त की जाएगी। तो इसी के तौर पर उन्होंने दूसरे देशों में भी धम्म विजय के लिए अपने जो एनवॉइस है वो वहाँ पर भेजे हैं। उन्होंने धम्म को प्रोपोगेट करने के लिए और धम्म धम्म विजय की पॉलिसी है उनको पूरा करने के लिए धम्म महामात्रा के की जो ऑफिस है ऑफिसर है उनको धम्म महा जो रिलीजियस पोस्ट क्रिएट की गई उसको धम्म महामात्रा की धम्म महामात्रा कहा जाता था। उन्होंने ये जो धम्म है उसको अपने स्टेट आइडियोलॉजी के रूप में भी एक्सेप्ट किया था और उनका कहना यह था कि all man and all man और स्टेट की जो सारी की सारी प्रजा है वो सब मेरे चिल्ड्रन है। Whatever action I make I strive only to discharge debt that I owe to all living creatures.
यानी कि जो भी मैं परिश्रम करता हूँ वो हमारी जो प्रजा है उनके उन, उन्होंने मुझे जो ज़िम्मेदारी दी है उन, उस कर्ज को उतारने का प्रयास ही मैं करता हूँ। उसका उनका ऐसा मानना था। उन्होंने जो थर्ड बुद्धिस्ट जो काउंसिल हुई थी वो उन्होंने ही पाटलिपुत्र में उनका आयोजन किया था। और साथ ही साथ उन्होंने जो बुद्धिस्ट मोंक है और साथ ही साथ बुद्धिस्ट मिशनरी से उनको बुद्ध धर्म और अपनी जो धम्म पॉलिसी है उसका प्रचार करने के लिए श्रीलंका, बर्मा और सेंट्रल एशिया और चाइना जैसे जो देश है वहाँ पर भी अपने जो एनवॉय है, मिशनरी है, वहाँ पर उनको भेजा है। तो इसीलिए भी आज हम ये जो चाइना है, मंगोलिया है, जापान है, ये सब जगह पर ये जो थेरावादा और हीनयान महायान जो बुद्धिज्म है वो इसी से ही फैला है। और साथ ही साथ उन्होंने जो अपने साम्राज्य है वहाँ पर उन्होंने जो सिक्सटीन थाउजेंड से ज़्यादा भिक्षु और पेगोड़ा है और भिक्षु के लिए जो विहार है उनका उनके विहार के लिए ये स्तूप और जो ये जो पिलर्स है वो वहाँ वहाँ पर बनाए गए हैं और धर्म यात्रा और विहार यात्रा इन सब का भी वो आयोजन करते थे। और अशोका की जो धम्म पॉलिसी थी और उनके जो प्रिंसिपल थे वो प्रैक्टिकल कोड ऑफ सोशल और रिलीजियस एथिक्स ज़्यादा थे। उनके अशोका के जो धम्म है उसकी जो इंस्ट्रक्शन है उसमें काफ़ी ऐसे जो अच्छे अच्छे गुण है वो पाए जाते हैं। जिस जितना कि जैसा कि मैंने यहाँ पर दिया गया है कि जो काइंडनेस है, जेनरोसिटी, ट्रूथफुलनेस है, अहिंसा है, जेंटलनेस है, फर्म डिवोशन है, नॉन इंजरी और इक्वल ट्रीटमेंट, ये सब जो सोशलिस्ट जो पॉलिसी है या फिर स्टेट वेलफेयर की जो पॉलिसी है उसके बारे में ही जो सम्राट अशोक है उन उन्होंने उसके ऊपर ज़्यादा भार दिया है। जो कि कलिंग वॉर के बाद उन्होंने पब्लिक की जो वेलफेयर पॉलिसी है उसके ऊपर भी ज़्यादा फोकस किया है। तो ये उनकी जो धम्म पॉलिसी है उसके बारे में उनके जो सब जो एडिक्ट्स है उसमें ही ज़्यादा बातें हैं, ये सब उसमें लिखी गई है। और अशोका का जो ये लिथिक इंस्क्रिप्शन है वो तैतीस जो ऐसे प्लेसेस है जो कि उनका जो एम्पायर है वहाँ उसमें तैतीस ऐसे जो प्लेसेस है वहाँ पर ये उन्होंने इसका निर्माण करवाया है। और ये जो एडिक्ट्स है उनको पहले डिसाइफर किसने किया था? जेम्स प्रिंसेप नाम के जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस थे उन्होंने ही किया था। और ये जो बुद्धिज़्म है और बुद्धिज़्म का जो रिप्रेजेंटेशन है और ये सबसे पहला एविडेंस माना जाता है क्योंकि उसमें भी जो बुद्धिज़्म और उनका जो वाइड एक्सपांशन है उसके ऊपर डिटेलिंग है वो इन एडिक्ट्स के जो एडिक्ट्स है और उनके जो शिलालेख है उसमें भी ये सब बातें इसमें ही लिखी गई है। और ये सब जो एडिक्ट्स है उसमें भी हाँ, ये जो वाइड एरिया में जो बुद्धिस्ट एक्सपांशन हुआ है और जो बुद्धिस्ट जो बुद्धिज्म का कॉन्सेप्ट है वो मेडिटेरेनियन या फिर जो सेंट्रल एशिया है यहाँ पर ये पहुँचा है। तो इन सब बातें हैं ये सब बुद्धिस्ट टेक्स्ट में ही लिखी गई है। साथ ही साथ जो अशोका का जो फेमस नाम है beloved the beloved of the gods या फिर कहे तो देवानाम प्रियदासी, ये जो नाम है देवानाम प्रियदर्शी या फिर उसको प्रियदर्शी अशोक भी आप कह सकते हैं, ये सब बातें हैं वो इन सब एडिक्ट्स में ही लिखी गई है। और ये जो एडिक्स है उसकी जो लैंग्वेज की बात करें तो ये जो पाली है जो कि प्रोविंशियल मॉडिफिकेशन के साथ साथ ये लिखी गई है और साथ ही साथ जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है उसमें भी ये सब लिखे गए हैं। और जो नॉर्थ वेस्ट साइड वाला जो एरिया है यहाँ पर जो खरोष्टी जो खरोष्टी लिपि है उस और साथ ही साथ जो जो कि संस्कृत जैसी ही भाषा है खरोष्टी उसमें लिखा गया है। और साथ ही साथ जो ये जो कंधार वाला जो ये जो एडिक्स है वो अकेला ही ऐसा है कि जो उसको बाय लिंगुअल कह सकते हैं, उसमें ग्रीक और अरामिक भाषा में ये लिखा गया है। और उनके जो एडिक्ट है उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहला है पिलर एडिक्ट, उसके बाद फोर्टीन ऐसे जो मेजर रॉक एडिक्ट है और मेजर रॉक इंस्क्रिप्शन और माइनर इंस्क्रिप्शन ऐसे उनको डिवाइड किया जाता है। और ये जो एडिक्ट है ये भी ये अशोका की जो धम्म पॉलिसी है उस, उसके मेन इंपॉर्टेंट जो रिसर्च है वो आप उसको कह सकते हैं। ये जो मेजर रॉक एडिक्ट है ये सब किन के ऊपर ज़्यादा भार देते हैं कि जो धम्म के वेरियस एस्पेक्ट है उसके ऊपर ज़्यादा वो भार देते हैं। ये जो उनकी जो धम्म पॉलिसी है उसके साथ और उनकी जो ह्यूमैनिटी, किनशिप ऑफ ह्यूमैनिटी और चैरिटी है, इन सब के बारे में जो किसी में बात लिखी गई थी तो ये सब मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें ही लिखी गई है। अब देखते हैं उनके जो कुछ पिलर एडिक्ट है उसके बारे में देखते हैं। पिलर एडिक्ट है वो कहाँ कहाँ पर स्थित है, वो सात ऐसे बड़े पिलर एडिक्ट है जो कि इलाहाबाद में है, कोसम, दिल्ली टोपरा, मेरठ में है, रामपुर, अराराज, नंदनगढ़ और सागर, ये सब जगह पर ये जो पिलर एडिक्ट है वो खड़े उसका निर्माण किया गया है। और ये जो माइनर पिलर एडिक्ट है वो भी सांची, सारनाथ और रुमिनदेई और ये जो निगाली सागर है यहाँ पर ये जो माइनर रॉक एडिक्ट है ये सब वहाँ पर पाए गए हैं। और ये जो पिलर्स है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। और साथ ही साथ ये जो ऑल पिलर्स है वो सब मोनोलिथ्स यानी कि एक ही पत्थर से वो बनाए गए हैं। अब सबसे पहले देखते हैं कि जो सबसे पहला जो पिलर एडिक्ट है उसमें उन्होंने principle of protection to people यानी कि पिलर उसमें पहला पिलर एडिक्ट है उसमें प्रोटेक्शन पीपल्स का जो प्रोटेक्शन है उसके बारे में लिखा गया है। और दूसरा जो पिलर एडिक्ट है वो धम्म के है और उनका जो वर्च्यू है कंपनसेशन, लाइब्रेलिटी, ट्रूथफुलनेस और प्योरिटी, ये सब बातें हैं, इन सब का डेफिनेशन है वो इस सेकंड पिलर एडिक्ट है उसमें दिया गया है। साथ ही साथ जो तीसरा पहले जो पिलर एडिक्ट है उसमें ये जैसे ही अशोका ने पहली जो पॉलिसी बनाई थी, जो असिनवास या फिर कहते हो जो बैड डीड्स आप कह सकते हैं, उनको अबोलिश कैसे करना है, ये सब बातें, यानी कि जो हार्शनेस, क्रुएल्टी, एंगर और प्राइड, ये सब बातें हैं उसको कैसे दूर करना है, ये सब बातें इस पिलर थर्ड पिलर एडिक्ट में लिखी गई है। और साथ ही साथ जो राजुक जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑफिसर था मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन का, उनकी जो ड्यूटीज़ है उसमें जो पब्लिक वेलफेयर की जो ड्यूटीज़ राजुक को सौंपी गई थी, उनको ये ये जो राजुक थे उनको पब्लिक वेलफेयर का चार्ज जो दिया गया था, ड्यूटी दी गई थी, उनको कैसे डील करना ये सब बातें उसमें लिखी गई है। और साथ ही साथ उसका जो पांचवा पिलर एडिक्ट है उसमें क्या लिखा है कि अब जो सेक्रीफाइसेस हो गए उसमें कोई भी एनिमल है उसको जो पहले जो कहा जाए तो पहले जो शिकार के ऊपर सम्राट अशोक और जो रॉयल मेंबर के फैमिलीज जो जाती थी वो सब अब बंद होने लगा है, ये सब है वो इस पांचवें पिलर एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। अब देखें तो जो छठा पिलर एडिक्ट है उसमें अशोका की जो धम्म पॉलिसी है उसके बारे में लिखा गया है। और साथ ही साथ जो आखिरी जो पिलर और एडिक्ट है सातवां, उसमें धम्म पॉलिसी ने क्या क्या काम किया है ये सब बातें है वो सातवें पिलर एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। ये और उसके बाद कुछ जो दूसरे जो पिलर एडिक्ट है उसमें की बात करें तो उसमें रुमिनदेई पिलर इंस्क्रिप्शन, उसमें अशोका ने जो धम्म यात्रा की थी लुम्बिनी और ये लुम्बिनी की यात्रा जो की थी, जो कि बुद्धिज्म के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट साइट है, इसकी यात्रा उन्होंने की थी, उसके बारे में लिखा गया है। और साथ ही साथ जो उन्होंने उसमें जो राज्य का कर होता है उसमें लुम्बिनी को बाकात किया था उसके बारे में भी लिखा गया है। और ये निगली सागर पिलर इंस्क्रिप्शन है, पहले जो कपिल वस्तु में लोकेटेड था उसमें अशोका ने क्या ये जो स्तूप है और इन सब के बारे में भी वहाँ पर ये लिखा है। और ये जो कोना कमाणमा जो ये बुद्ध स्तूप है उसके बारे में इस जो पिलर इंस्क्रिप्शन है उसमें लिखा गया है। अब देखते हैं जो मेजर रॉक एडिक्ट है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। जो मेजर एक रॉक एडिक्ट है वो कहाँ कहाँ पर पाया गया है, जिसमें मानसेहरा है, हजारा, शाहबाजगढ़ी पेशावर, कालसी देहरादून, गिरनार जूनागढ़, सोपारा थाने, धौली, चौरगढ़, इरागुडो, रूपनाथ, बेरथ, सासाराम, गावीमत, पालकी और ये जो येरागुडी है, यहाँ सब, इन सब जगहों पर अशोका के जो मेजर रॉक एडिक्ट है, वो सब वहाँ पर निर्मित किए गए हैं। तो अब देखते हैं उन सब जो रॉक एडिक्ट है, उसमें क्या क्या लिखा गया है कि सबसे पहले जो पहला है मेजर रॉक एडिक्ट, उसमें जो एनिमल सेक्रीफाइसेस और एनिमल स्लॉटरिंग जो होती थी, और साथ ही साथ उन्होंने जो फेस्टिव गैदरिंग यानी कि जो किलिंग्स ऑफ़ एनिमल और फेस्टिव गैदरिंग्स जो होती सभाएँ जो ये सब जो वगैरह की एक्टिविटीज़ होती थी, उन सबको उन्होंने बैन कर दिया है। ये सब बातें हैं, ये सब उन्होंने अपना जो पहला मेजर रॉक एडिक्ट पहला मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। उसके बाद जो दूसरा मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें क्या उन्होंने लिखा है, equal treatment to man and animals, यानी कि जो मैन और एनिमल्स, प्राणी और मनुष्य दोनों को ही उन्होंने इक्वल ही माना है। उनको इक्वल ही मेडिकल ट्रीटमेंट या फिर दूसरी तरह की जो ट्रीटमेंट है वो उन दोनों को इक्वल ही दी जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने ये जो चोला पांड्या और साउथ इंडिया के जो किंगडम है वहाँ पर उन्होंने मिशनरीज को भेजा है, उन सब के बारे में ये दूसरा मेजर एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। और ये उसके बाद आता है नंबर थ्री, जो कि उन्होंने अपने बार बारह वर्ष के शासनकाल पूरा हुआ उसमें ये उसके बाद ये निर्मित किया है। और ये जो ब्राह्मणा और श्रमण या फिर कहे तो वैदिक और जैन धर्म दोनों के तरफ अपनी जो यूनिवर्सिटी है उनको दिखाने के लिए, और ये सब बातें हैं वो मेजर रॉक एडिक्ट थ्री में लिखी गई है। साथ ही साथ उन्होंने इसमें युक्त और प्रादेशिक और राजू के उनकी जो ड्यूटी है उसमें भी उन्होंने इसके ऊपर लिखा है। साथ ही साथ धम्म पॉलिसी का विचार जो विस्तार है उसके बारे में भी लिखा है। उसके बाद आता है चौथा जो मेजर रॉक एडिक्ट है उन उसमें उन्होंने कहा है कि जो भेरी घोष है वो ह्यूमन बीइंग के लिए आइडियल नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने धम्म घोष है उसको ह्यूमन बीइंग के लिए आइडियल घोषित किया है इस मेजर रॉक एडिक्ट जो चौथा मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें। उसके बाद आता है पांचवा जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें उन्होंने धम्म महामात्रा की जो पोस्ट उन्होंने क्रिएट की थी उनके बारे में, उनकी जो ड्यूटी है स्टेट वेलफेयर की जो ड्यूटी और धम्म का जो प्रोपोगेशन है उसके बारे में ये सब लिखा गया है। साथ ही साथ जो उनकी जो पॉलिसी थी स्लेव और या फिर गुलाम और उनके मालिक के बीच के, उनके मास्टर्स के बीच की जो पॉलिसी है उसके बारे में भी उनके ऊपर डिस्कस किया गया है। साथ ही साथ उसके बाद आता है जो छठा जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें जो धम्म महामात्रा जो ऑफिसर्स है उनको प्रजा की जो कंडीशन है वो उसके बारे में सीधे राजा के पास कभी भी वो आ सकते हैं। इस, इस सब बात है वो मेजर रॉक रॉक एडिक्ट सिक्स यानी कि जो छठा मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें उनको ये सब लिखा गया है। साथ ही साथ उन्होंने जो टॉलरेंस की बात है वो भी यहाँ पर वो की गई है। और उसके बाद देखें तो सातवां जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें टॉलरेशन अमोंग ऑल सेक्ट यानी कि सभी धर्मों और सभी पंथ है उसके प्रति सम्मान भाव ही राज्य है। वो उन सभी धर्मों को बौद्ध धर्म की ही तरह ही ट्रीट करेगा। तो ये सब बातें है वो मेजर रॉक एडिक्ट नंबर सेवन में लिखा गया। उसके बाद आठवां जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें ये जो धम्म यात्रा है, बोध गया ने धम्म यात्रा की थी उसके बारे में लिखा गया है, जो कि उनके शासनकाल के दसवें वर्ष में उन्होंने वहाँ पर जो बोध गया की जो यात्रा की थी उसके बारे में ये लिखा गया है। और नौवा जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें उस वक्त की जो पॉपुलर सेरेमनीज हुआ करती थी, पब्लिक गैदरिंग और एनिमल सेक्रीफाइसेस और ऐसी दूसरी तरह की जो, जो सेरेमनीज होती थी और ये सब बातें हैं उनको उन्होंने कंडेम किया है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि धम्म की पॉलिसी में इन सब तरह की सेरेमनीज के लिए कोई अवकाश नहीं है, तो इस सबको कंडेम किया है। उसके बाद दसवां जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें उन्होंने जो फेम और ग्लोरी है और डिजायर for फ्लेम और ग्लोरी है उसको उन्होंने कंडेम किया है। मेजर रॉक एडिक्ट इलेवन उसमें उन्होंने ये जो धम्म का फैलावा है इन सब के बारे में उन्होंने उसमें लिखा गया है। और उसके बाद आता है बारहवां जो रॉक एडिक्ट है उसमें उन्होंने जो उनकी दूसरे जो रिलीजियस सेक्ट है उसके प्रति उनकी जो पॉलिसी है टॉलरेंस, यूनिवर्सल टॉलरेंस की, उसके बारे में ये बारहवां जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। उसके बाद जो तेरहवां जो मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें ये मोस्ट इम्पोर्टेंट अशोका की हिस्ट्री के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि उसमें ये जो कलिंग वॉर है वो भी उसमें दी गई है। साथ ही साथ जो उन्होंने बुद्धिस्ट मिशनरीज जो भेजे थे उनकी जो धम्म विजय का जो पॉलिसी थी और इसी के तहत जो Greek kings Antiochus, Ptolemy, Antigonus, Magus, Alexander और साथ ही साथ जो साउथ इंडिया के जो साम्राज्य थे चोल और पांड्य साम्राज्य किंगडम्स थे, वहाँ पर उन्होंने जो धम्म विजय के लिए जो मिशनरीज अपना जो मिशन भेजा था उसके बारे में ये मेजर रॉक एडिक्ट थर्टीन में ये सब जो बातें हैं वो लिखी गई है। और चौ, जो चौदहवा जो फोर्टीन्थ मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें उन्होंने ये जो इंस्क्रिप्शन है, सब अपने साम्राज्य में ये जो इंस्क्रिप्शन का निर्माण करेंगे, इन सब, ये सब जो बातें हैं वो ये चौदहवें जो या कि ये जो फोर्टीन मेजर रॉक एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। तो ये सब जो बातें हैं आपको ये याद रखनी है। उसके बाद उन्होंने जो माइनर रॉक एडिक्ट है वो भी काफ़ी ऐसी जो जगह है वहाँ पर उनका निर्माण किया था। उसमें जो उनका जो बुद्धिज्म में फेथ है उसमें बारे में लिखा गया है। साथ ही जो एक महत्वपूर्ण होता है क्वीन एडिक्ट्स और साथ ही साथ जो बार्बर केव है, बार्बर केव इंस्क्रिप्शन और कंधार माइनर रॉक इंस्क्रिप्शन, ये सब है वो मेजर रॉक एडिक्ट है। उसके अलावा ये सब भी एक मोस्ट इम्पोर्टेंट रिसोर्सेज हो जाते हैं। और साथ ही साथ कहे तो कलिंगा में भी माइनर रॉक एडिक्ट मिले हैं। उसमें एक रॉक एडिक्ट में उन्होंने कहा है कि जो old peoples are my son, और दूसरा एक जो रॉक एडिक्ट है उसमें अपने बारे में उन्होंने ये सब जो बात है वो दूसरी तरह के एक जो रॉक एडिक्ट है उसमें लिखा गया है। उसके बाद जो क्वीन एडिक्ट है उसमें अपनी जो दूसरी पत्नी थी उसके बारे में लिखा है, तिवाला की जो माता थी उसके बारे में लिखा है। उसके बाद ये जो बा, बार्बर केव इंस्क्रिप्शन है उसमें जो आजीविक सेक्ट है जो कि जैन धर्म का एक सेक्ट है, और जो बिंदुसार है वो इस आजीविक सेक्ट का ही वो पालन करते थे। बिंदुसार बाद में आजीविक ही बन गए थे, तो उसके उनको उन्होंने जो दान और ये सब वगैरह जो दिए थे, इन सब जो बातें हैं वो इस उसमें लिखा है। उसके बाद ये जो कंदहार है बाई बाइलिंगुअल रॉक इंस्क्रिप्शन जो कि ग्रीक और अरामिक भाषा में ये जो है वो लिखी गई है, और उनकी ये सब जो अपने शासनकाल के जो दसवें वर्ष में जो धम्म पॉलिसी है उसका जो अडोप्टेशन किया है उसके बारे में ये सब जो बातें है वो लिखी गई। साथ ही साथ उनको कितनी संतुष्टि मिली है और इम्प्लीमेंटेशन कैसा हुआ है, ये सब जो बातें हैं वो इस कंधार के बाइलिंगुअल रॉक इंस्क्रिप्शन में लिखा गया है। अब देखते हैं कि एक दूसरा भी एक मोस्ट इम्पोर्टेंट जो निर्माण करवाया था वो है स्तूप। स्तूप है, है उनका मतलब होता है कि ये ये पाली भाषा का शब्द है, उसका मतलब एक ढेर भी है, उसको कह सकते हैं हिप और माउंड, ये उसका मतलब है। और उस सम्राट जो अशोक थे वो सिर्फ अपने अपनी जो पॉलिसी है उसको मॉन्यूमेंट्स या सिर्फ इंस्क्रिप्शन से ही दूसरे उसका फैलावा नहीं करते थे, वो मॉन्यूमेंट्स और सिंबल से ही उसका जो फैलावा अपनी पॉलिसी धम्म की जो पॉलिसी है उसका फैलावा वो करते थे। शायद इसीलिए ही उन्होंने ये जो स्तूप से उसका निर्माण अपने एम्पायर में किया। काफ़ी ऐसी जगहों पर अपने जो एम्पायर है उसमें काफ़ी ऐसी जगहों पर अपने ये जो स्तूप है उनका निर्माण किया है। और स्तूप इस जो एक टीलेनुमा की आकृति होती गोल, ये सब है वो जो बौद्ध अवशेष है उनको रखने के लिए उसको बनाया जाता है और उसको बौद्ध के प्रार्थना स्थल के रूप में भी देखा जाता है। और साथ ही साथ ये जो दीघनिका है उसके, उसमें भी जो लिखा गया है कि भगवान बुद्ध ने कहा है कि मेरे मृत्यु के बाद मैं जो मेरे अवशेष है वो इसी प्रकार के स्तूप बनाकर रखे जाए कि जिस प्रकार जो चक्रवर्ती जो राजा है वो रखे जाते। तो ये सब बात है वो दीघनिकाय में लिखी गई, शायद इसीलिए ही सम्राट अशोक है उन्होंने ही ये जो स्तूप है उसका निर्माण, जो निर्माण है वो पूरे जो मौर्य साम्राज्य है उसमें काफ़ी ऐसी जगहों पर किया है। और इसी की बात की जो इसी बात है वो चाइनीज जो जो पिलग्रिम्स थे फाहियान और ह्यूएनसांग और साथ ही साथ जो अशोक वंदना नाम की किताब है उसमें भी ये सब जो स्तूप है अशोक द्वारा निर्माण किए गए स्तूप है उसके बारे में लिखा गया है। और ह्यूएनसांग है उसने अपनी किताब में इस इन सब जगहों पर स्तूप का निर्माण किया गया, ऐसे लिखा है कि उसमें पुष्पकलावती वहाँ पर किया था, कश्मीर में भी, तक्षशिला में, साकल या फिर कहे तो सियालकोट, मथुरा, कन्नौज, कौशाम्बी, कपिलवस्तु, लुम्बिनी, कुशीनगर, सारनाथ, वैशाली, ये जब सब ये जो जगह है ये सब भगवान बुद्ध के जीवन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर भी उन्होंने बुद्ध के अवशेष के लिए इन सब जगहों पर उन्होंने इस ये जो स्तूप है उनका निर्माण किया है। साथ ही साथ उन्होंने गया, नालंदा, अपनी कैपिटल पाटलिपुत्र, राजगिरी है, कलिंग है, कौशल है और सांची, इन सब जगहों पर स्तूप है उसका निर्माण किया है। उन सब में सबसे जो फेमस है वो है सांची का स्तूप। ये जो सांची का स्तूप है वो सबसे बड़ा स्तूप भी उसमें माना जाता है, क्योंकि ये जो है वो इन सब स्तूप में काफ़ी फेमस है और इनकी जो कारीगरी है और का जो आर्किटेक्चर है उसके लिए भी ये जो है वो काफ़ी फेमस है। और अब देखें तो अशोका की जो धम्म पॉलिसी है उसकी, उसका समरी देखें तो उसमें क्या था कि उन्होंने जो पॉलिसी अपनाई थी उसमें गुड ट्रीटमेंट्स for ऑल, साथ ही साथ सबको प्रेम करना, ये सब बातें लिखी थी। साथ ही साथ जो अहिंसा और नॉन वायलेंस की जो प्रैक्टिस है उसके ऊपर भी उन्होंने अपनी अपनी धम्म पॉलिसी है उसमें ज़्यादा ध्यान दिया। साथ ही साथ उन्होंने अपनी जो एडमिनिस्ट्रेशन और अपनी गवर्नमेंट मशीनरीज थी उनका इस्तेमाल ये जो या फिर कहे तो जो धम्म महामात्रा जो ऑफिशियल पोस्ट थी इन सब का इस्तेमाल पब्लिक वेलफेयर और अपनी धम्म पॉलिसी है उसका प्रोपगेशन के लिए इस्तेमाल किया। साथ ही साथ उन्होंने जो इक्विवेलेंट जो इक्वल ट्रीटमेंट है उसके ऊपर भी उन्होंने ज़्यादा भार दिया। साथ ही साथ जो नॉन वायलेंस है, एनिमल सेक्रीफाइसेस है, सुपरस्टिशन है और इन सब बातों को भी उन्होंने अपनी जो पॉलिसी है उसमें कंसिडर किया है। साथ ही साथ उनकी जो टॉलरेंस पॉलिसी है, रिलीजियस टॉलरेंस और यूनिवर्सल टॉलरेंस है, इन सब के ऊपर भी उन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया था, क्योंकि उस वक्त जो मौर्यन एम्पायर था वो मल्टी रिलीजियस और मल्टी कल्चरल और मल्टी एथनिक था, क्योंकि उसमें काफ़ी ऐसी जगहों पर अलग अलग प्रकार के लोग जो है वो रहते थे। तो इसके लिए भी इन सब के प्रति भी अपना जो व्यवहार है वो इक्वल ही उन्होंने रखा है। उनकी जो रिलीजियस टॉलरेंस है वो जितना वो बुद्धिस्ट धर्म को वो सम्मान से देखते थे, उतना ही वो दूसरे धर्म, जैन धर्म और जो वैदिक धर्म है उसके ऊपर भी वो उतना ही ध्यान देते थे। साथ ही साथ उनका ओपोजिशन था सुपरस्टिशन के ऊपर, जो ये एनिमल सेक्रीफाइसेस और दूसरी ऐसी जो प्रैक्टिसेस होती थी उसका वो कड़ा ज़ोर विरोध करते थे। साथ ही साथ तो जो अपनी अपनी पॉलिसी है उसमें भी काफ़ी बड़ा चेंज आया, क्योंकि वो धम्म है उसको अपनी पॉलिटिक्स में भी उन्होंने इन्वॉल्व कर लिया। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट मशीनरीज और एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें भी ये जो धम्म है उसका बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। तो आप उसको कह सकते हैं कि अशोका की जो पॉलिसी है, धम्म की पॉलिसी, वो उसके स्टेट वेलफेयर के ऊपर उन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया है। और धम्म है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल भी अपनी मौर्यन गवर्नमेंट के लिए धम्म है वो अशोका के समय में एक मोस्ट इम्पोर्टेंट बन प्रिंसिपल बन जाता है। साथ ही साथ सोशियो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ये उनका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो काफ़ी इम्प्रेसिव तरीके से ही हुआ है। तो अब देखते हैं कि जो Maurya Empire का जो पतन हुआ वो क्यों हुआ और कैसे हुआ उसके बारे में देखते हैं। जैसा कि जो सम्राट अशोक है, इन उनकी जब मृत्यु होती है to two thirty two BC में, तो ये जो मौर्य साम्राज्य है उनकी मृत्यु के थोड़े समय बाद ही वो डिसइंटीग्रेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये सब जो कुछ ऐसी जो पॉलिसीज है और प्रिंसिपल है उससे ही ये जो मौर्य साम्राज्य है उसका डिसइंटीग्रेशन हुआ है। तो उसके बारे में थोड़ी बात करते हैं कि ये जो Maurya Empire है उसका फाउंडेशन कैसे हुआ था, ब्लड और आयरन, इसकी वजह से ही ये जो माइटी Maurya Empire है उसका निर्माण शक्य हुआ था और उनको मेंटेन ही उसी पॉलिसी से ही, उसी जो पॉलिसी है उसी से ही किया जा सकता है। लेकिन जब ये जो सम्राट अशोक की जो धम्म पॉलिसी है उसमें काफ़ी जो कि उनकी गवर्नमेंट का एक बेसिक प्रिंसिपल और कहा कहे तो इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल है तो उसी से ही ये जो गवर्नमेंट पॉलिसी है उसमें काफ़ी चेंजेस आया। तो ये भी एक कारण से ही कह सकते हैं कि जो Maurya Empire है उसका डिसइंटीग्रेशन या फिर डिक्लाइन कहे तो हुआ है। और काफ़ी ऐसे जो हिस्टोरियंस है उन सब, वो सब ही अशोका की जो नॉन वायलेंट पॉलिसी है उसको ही रिस्पॉन्सिबल फैक्टर के रूप में देखते हैं कि उनकी जो नॉन वायलेंस पॉलिसी और जो पेसिफिस्ट पॉलिसी है उसी से ही ये जो Maurya Empire है वो डिक्लाइन कर गया। और साथ ही साथ देखें तो मिलिट्री इन्वॉल्वमेंट है वो भी काफ़ी कम हो गई थी। उनकी आर्मी है उनके पास कोई काम नहीं बचा था, क्योंकि जो पहले भेरी घोष हुआ करता था अब धम्मघोष बन गया था, तो उनकी आर्मी है वो अब फ्री होने लगी, फ्री ही हुआ करती थी। तो आर्मी है उसमें भी उनकी जो उसकी जो पॉलिसी है उसमें काफ़ी बड़ा चेंजेस है। तो ये भी एक बड़ा कारण माना जाता है, क्योंकि उनकी जो नॉन वायलेंस पॉलिसी के तहत आर्मी है उसकी कोई मूवमेंट नहीं कराई गई, कोई आर्मी है कोई युद्ध में उन्होंने भाग नहीं लिया, तो ये भी एक बहुत ही बड़ा कारण बन जाता है। अब देखते हैं कि जो कारण है उसको थोड़े से विस्तार में देखते हैं। तो सबसे पहला जो कारण दिया जाता है वो वीक सक्सेसर का जो कारण है वो दिया जाता है। सम्राट अशोका की जो मौत हुई तो उसके मृत्यु के बाद थोड़े ही समय में चार या पाँच डिकेट्स में ही पूरा का पूरा जो Maurya Empire है वो कोलैप्स कर गया, छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया है। और ये सब जो बात है वो बुद्धिस्ट, जैन और, और दूसरे जो कैनोनिकल टेक्स्ट है उसमें ये सब जो बात है वो लिखी गई है। उन्होंने कहा है कि ये जो सबसे पहला कारण है वीक सक्सेसर, यानी कि सम्राट अशोक की जो मृत्यु हुई है उसके बाद कोई ऐसा जो सक्सेसर है वो नहीं आया कि वो जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर पूरा कंट्रोल, शक्ति से कंट्रोल रख सके उन, और सभी सभी के सभी जो आए हैं वो सब वीक ही आए हैं। और जो पहले तीन राजा थे चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक, इन सबने ही इसके ऊपर एक मजबूत पकड़ रखी थी और सुपरविजन रखा था। तो इसी से ही मौर्य साम्राज्य है जो कि अभी तक का सबसे बड़ा साम्राज्य था, उनको चलाने के लिए ऐसी गवर्नमेंट जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर आपकी पकड़ है वो बहुत ही मजबूत होनी चाहिए, लेकिन ऐसा जो है वो ना हो सका। तो इसीलिए भी जब एडमिनिस्ट्रेशन वीक पड़ गई तो एम्पायर है वो उनके पुत्रों द्वारा डिवाइड किया गया। सबसे पहले तो एम्पायर है वो उनकी मृत्यु के बाद वेस्टर्न और ईस्टर्न पार्ट है उसमें ये जो है वो दम गया था। और साथ ही साथ जो दूसरी जो कोई कारण था तो वो था immediate problem for Ashoka successor whether to continue his policy of Dhamma and his predominance in government, यानी कि इनकी मृत्यु के बाद जो गवर्नमेंट मशीनरी है वो सिर्फ पॉलिसी ऑफ धम्म के ऊपर ही ज़्यादा जोर देती थी। गवर्नमेंट मशीनरी से इन और साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी है वो पैसिफिस्ट और नॉन वायलेंस की होगी, क्या हम उनको चालू रखें या दूसरी जो पॉलिसी है उसको अपनाए? तो ये जो है वो भी उनके लिए एक चिंता का कारण था तो वो उसको डिसाइड ही नहीं कर पाए कि हमें धम्म की ये जो पैसिफिस्ट पॉलिसी चालू रखनी है या पहले जो इंपीरियल चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा इंपीरियल पॉलिसी है अपनाई गई थी, उनको फिर से चालू रखना है तो ये भी एक कारण है। और साथ ही साथ उनके किसी भी ऐसे जो पुत्र है, उसमें ये कोई कैपेबिलिटी नहीं थी, जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार अशोक में अपनी पर्सनल जो साम्राज्य चलाने के लिए जो अपनी पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, उसके बाद उनके किसी भी सम्राट अशोक के किसी भी पुत्र है, उसमें उतनी कैपेसिटी नहीं थी कि वो अपने इतने बड़े साम्राज्य को चला सके। दूसरा जो कोई कारण है तो वास्टनेस ऑफ़ एम्पायर ये कि आप अभी अभी का जो पॉलिटिकल इंडिया का मैप देखें तो वो भी इतना बड़ा है तो उसको चलाने के लिए काफ़ी डिफिकल्टीज आ रही है। तो उस वक्त को ये पूरा का पूरा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान है, साथ ही साथ ईरान के कुछ पार्ट्स, नेपाल है, बांग्लादेश, इस सब एरिया को ये इन्वॉल्व करता था। इन सब, यहाँ पर ये सब जगहों पर देश में ये जो साम्राज्य फैला था तो इसके ऊपर से जो पकड़ रखने के लिए ही एक मज़बूत कोई मैकेनिज्म चाहिए। तो जो सम्राट अशोक की मृत्यु हुई तो उसके बाद भी ये ऐसा ना हो सका। क्यों? क्योंकि जो साम्राज्य है उसका विस्तार ही इतना बड़ा था तो इसीलिए भी ये कारण है वो माना जाता है। और जो वास्टनेस है वो was itself a source of weakness rather than strength because of lack of communication and proper administration. यानी कि जो वास्टनेस है वो खुद ही एक सा, साम्राज्य को ख़त्म होने के लिए एक खुद ही एक वीकनेस का एक उदाहरण आपको प्रोवाइड करती है, क्योंकि उसमें जो कम्युनिकेशन है वो भी उतना प्रॉपर तरीके से नहीं होता है, साथ ही साथ जो प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी नहीं हो पाता था। इसलिए भी जब साम्राज्य बड़ा होगा तो ये सब जो बातें हैं वो आपके साम्राज्य को वीक करने के लिए ये जो है वो एक कारण बन सकता है। क्यों? क्योंकि उस वक्त क्या होता था कि इन सब जगह जो प्रांत है, जैसे कि जो तक्षशिला है, कंधार है, जो कंधार है, इन सब जगहों पर और साथ ही साथ साउथ इंडिया में भी काफ़ी जगहों पर ये जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल नियुक्त किए जाते थे वो मौर्यन फैमिली या फिर अशोका के द्वारा ही ये नियुक्त कीजे किए जाते थे। साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो नियुक्त किए जाते थे वो भी पाटलिपुत्र से ही नियुक्त किए जाते थे। तो होता ये था कि वहाँ के जो स्थानिक है उनको ऐसी जो जो वहाँ के जो स्थानिक लोग हैं उनको ऐसी पोस्ट नहीं मिल पाती थी, तो वो लोग इस सब परिस्थिति परिस्थिति होती है उससे अवेयर नहीं होते थे। तो इसीलिए भी ये कारण माना जाता है कि जो स्थानिक लोकल पीपल्स है उनको पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी कम योगदान देना देना पड़ा, क्योंकि पाटलिपुत्र से ही जो ब्यूरोक्रेट्स है उनकी नियुक्ति की जाती थी, तो वो लोग है वो जो लोकल सिचुएशन है उससे अवेयर नहीं होते थे। ऐसा भी पहले हुआ था, बिंदुसार के वक्त में भी ये हुआ था कि जब जो बिंदुसार है उस वक्त ये जो तक्षशिला है वहाँ रिवोल्ट हुआ था, उसको अशोक ने ही दबाया था। वहाँ पर जो रिवोल्ट हुआ था उसका मेन कारण ही ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी है उसको ही कहा जाता है। तो ये भी एक वास्टनेस ऑफ एम्पायर में एक कारण होता है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो प्रॉपर नहीं हो, प्रॉपर है वो नहीं हो पाता है। जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया कि अशोक की मृत्यु मृत्यु के बाद ये जो एम्पायर है वो वेस्टर्न और ईस्टर्न पार्ट में डिवाइड हो गया, और ये जो ईस्टर्न पार्ट वाला एरिया है उसको अवॉइड ही किया गया। तो ये भी एक कारण माना जाता है क्योंकि ईस्टर्न पार्ट है वहाँ से ही ये जो फॉरेन इन्वेजन है ये सब है वो वहीं से ही हुई थी, क्योंकि मौर्य साम्राज्य जो वीक हो गया था तो जो ग्रीक एम्पायर्स थे, सेल्यूसिड एम्पायर्स, वो सब है वो भारत की ऊपर वो नज़र लगा है बैठे थे। पहले अशोका का डर था लेकिन वो भी डर अब नहीं रहा, तो ये सब भी जो फॉरेन इन्वेजन है वो सब भी चालू हो गए थे। और तीसरी एक जो पॉलिसी है उसको उसका कारण माना जाता है तो वो है अशोका की जो शांति प्रिय जो पॉलिसी थी, पहले पैसिफिस्ट जो पॉलिसी है, काफ़ी ऐसे जो हिस्टोरियंस है वो सब सिर्फ इसी पॉलिसी को उसका जो कारण है वो मानते हैं, क्योंकि ये जो अशोका की जो पॉलिसी है नॉन वायलेंस और पैसिफिज्म, इससे ही जो साम्राज्य है वो वीक हो गया। क्यों? क्योंकि उसमें जो मिलिट्री है उसको अवॉइड किया गया, स्टेट की जो जो मशीनरी है वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी जो धम्म पॉलिसी है उसको ही प्रोपोगेट करने में लगाई गई। तो मिलिट्री के ऊपर एक्सपेंडिचर है वो काफ़ी कम किए कम हो गया, साथ ही साथ मिलिट्री के ऊपर जो ध्यान है वो भी काफ़ी कम हो गया। तो इसीलिए भी जो मिलिट्री है उन्होंने अपनी जो कैपेबिलिटी है वो सब बाद में धीरे धीरे उन्होंने खो दी। तो इसीलिए भी जो फॉरेन इन्वेजन है उसका सिलसिला शुरू हो गया, साथ ही साथ जो इंटरनल रिवोल्ट है उसका भी एक जो सिलसिला है वो शुरू हो गया। साथ ही साथ इस शांतिलक्षी पॉलिसी से जो लोग हैं उसमें भी ये जो मिलिट्री एटीट्यूड होता था, पहले जो चंद्रगुप्त मौर्य के वक्त में जो मिलिट्री एटीट्यूड बिल्डअप हुआ था इंडिया के हमारे लोगों में, प्राचीन भारत के लोगों में जो ये जो हुआ था वो सब अशोका की शांति लक्ष्य पॉलिसी है, उससे ये जो मिलिट्री एटीट्यूड है वो पीपल के माइंड्स में ही निकल गया। इस तो इसीलिए भी ये जो पॉलिसी है वो पेसिफिस्ट पॉलिसी उसको कारण मानते हैं। और उसको काफ़ी सालों बाद इस पेसिफिस्ट पॉलिसी है उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ा कब? उन्नीस सौ बासठ की जो लड़ाई हुई थी उसमें, क्योंकि उस वक्त भी ये जो स्टेट वेलफेयर और शांति लक्ष्य पॉलिसी के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया गया और हमारी जो आर्मड फोर्सेस है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं नहीं दिया, तो इसीलिए ही चाइना और पाकिस्तान दोनों के दोनों राष्ट्रों ने हमारी जो ज़मीन है जम्मू कश्मीर और अक्साई चीन वाला जो एरिया है उन दोनों ने हमसे छीन ली है। तो ये काफ़ी बहुत ही ज़्यादा पैसिफिस्ट पॉलिसी है वो भी उतनी अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उससे आपकी जो संप्रभुता है, सोवरेनिटी है, उसके ऊपर बहुत ही बड़ा एक जो खतरा है वो पैदा हो जाता है। और साथ ही साथ देखें तो उन्होंने कलिंग वॉर के बाद लड़ाई लड़ना शुरू कर दिया, तो जो आर्मी है उसमें भी उसकी जो मैन्यूवरेबिलिटी और उनकी जो कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी, उसमें बहुत ही बड़ा चेंजेस आया, उसमें गिरावट आई। तो इसी से ही ये जो फॉरेन पावर्स, फॉरेन इन्वेजर हैं, वो सब छोटे छोटे जो किंगडम्स जो पंजाब जो ईस्टर्न पार्ट वाले और माफ़ कीजिएगा ये जो वेस्टर्न पार्ट वाले जो पंजाब वाला एरिया, कंधार वाला जो एरिया है, वहाँ पर फॉरेन इन्वेजन है वो सब शुरू हो गए थे। और साथ ही साथ जैसा कि हमने डिस्कस किया कि गवर्नमेंट मशीनरी वो नॉन वायलेंस को प्रोपोगेट करने में ही इस्तेमाल होती थी, तो ये जो उसी से ही मिलिट्री है उसमें भी जो उस वक्त की जो आर्मी है उसमें भी पैसिफिज्म है वो आ गया। क्योंकि उस वक्त की आप आर्मी देखें तो चंद्रगुप्त मौर्य की आर्मी में छः लाख से ज़्यादा सैनिक थे, नौ हज़ार से ज़्यादा रथ थे, तीन छः हज़ार से ज़्यादा वॉर एलिफेंट थे। तो ये सब है वो निष्क्रिय निष्क्रिय परिस्थिति में आ गए, तो उसकी कैपेबिलिटी है उसमें भी काफ़ी चेंजेस आए, साथ ही साथ उसका जो माइंडसेट है उसमें भी काफ़ी चेंजेस आ गए। ये सब जो शांति लक्ष्य है वो हो गए थे, तो ये भी एक बहुत ही बड़ा कारण माना जाता है। उसके बाद ये जो है सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन, ये जो ये जो थियरी है वो मेनली जो हिस्टोरियंस है रोमिला थापर जी, उन्होंने ही इस सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन की वकालत की है कि ये जो the nature of Mauryan state necessitated a king a strong abilities, यानी कि जो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें राजा की शक्ति के ऊपर ज़्यादा भार दिया है कि आप राजा जितना शक्तिशाली होगा एडमिनिस्ट्रेशन है वो उतना ही अच्छा होगा। उसमें राजा है उसका खुद का ही जो डायरेक्ट टच होता है उससे स्टेट की फंक्शनरी के ऊपर प्रभाव पड़ता है। तो इसलिए भी ये जो सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी एक कारण माना गया है कि बाद में जो वीक सक्सेसर आए उसका एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर उतनी पकड़ नहीं रही जितनी चंद्रगुप्त और अशोका के द्वारा उनके ऊपर ध्यान रखा जाता था, उतनी बाद में नहीं हुई। तो ये भी एक सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको कारण माना गया है। Highly centralise administration under the Mauryas become a problem with later Mauryans kings who were not efficient administrator as their predecessors, यानी कि जो पहले मौर्यंस थे चंद्रगुप्त, बिंदुसार और अशोक, ये सब जित उन सब की जितनी पकड़ थी एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर उतनी पकड़ बाद के जो मौर्यंस हैं, लेटर मौर्यंस, उनके जो सक्सेस है, सक्सेसर है, उसके उनके द्वारा उतनी पकड़ नहीं रखी गई। तो ये भी एक जो पॉलिसी है वो, ये एक जो कारण है वो माना गया है। उसके बाद आती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। ये जो थियरी है वो हिस्टोरियंस डी डी कोसाम्बी उनके द्वारा ही ये दी गई है कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हुई थी। उन्होंने कहा है कि ये जो है वो सबसे बड़ा जो कारण है वो टैक्सेस है, उसमें इंक्रीज हुआ था, तो उसी से ही उनकी इकोनॉमी है उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मार पड़ा है। और उन्होंने दूसरी आर्ग्यूमेंट दी है कि जो उसका एविडेंस है वो पंच मार्क कॉइन्स देखे तो उस पर होता है कि जो पंच मार्क कॉइन्स है उसमें भी उनकी जो करेंसी थी उसमें भी बाद में एक बहुत ही बड़ा जो चेंजेस आया है, तो ये भी एक जो कारण है वो माना जाता है। साथ ही साथ एक दूसरा कारण ये भी है कि उन्होंने कहा है कि जो आयरन है उसका इस्तेमाल ज़्यादा होने लगा था, तो साम्राज्य के पूरे के पूरे साम्राज्य के आयरन की जो खपत थी वो सिर्फ मगध है वो पूरा नहीं कर पा रहा था, इसलिए भी जो इकोनॉमी है जो कि आयरन उसके लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो इकोनॉमी है अग्रारियन इकोनॉमी है उसमें काफ़ी गिरावट आई, तो इसीलिए भी ये जी ये भी एक जो कारण है वो माना गया है। साथ ही जो डिफोरेस्टेशन है यानी कि मगध और साथ ही साथ गंगेटिक प्लेन्स है उसके आसपास का जो एरिया है उसका डिफॉरेस्टेशन हुआ, तो उससे ही ये जो फ्लड्स है वो आने शुरू हो गए। साथ ही साथ डिफॉरेस्टेशन से ये जो फेमाइन है उस जैसी ही परिस्थितियाँ आ गई, तो इकोनॉमी है वो काफ़ी वीक हो गई, तो इसीलिए भी है उसका एक कारण है वो माना जाता है। उसके बाद आता है राइज ऑफ लोकल पॉलिटिक्स, यानी कि मगध पाटलिपुत्र की पकड़ इन सब जगहों पर उतनी नहीं रही जितनी अशोक और चंद्रगुप्त के वक्त थी। तो ये सब छोटे-छोटे जो राज्य थे, किंगडम्स थे, वो सब अब अलग होना शुरू हो गए थे, क्योंकि ये जो ग्रेट मौर्यंस है ये सब वो डिस्टेंस प्रोविंस के ऊपर उनकी पकड़ है, उनके पास कैपेबिलिटी थी, उनके पास पावर था कि उसके ऊपर वो पकड़ रख सकते हैं। लेकिन बाद में क्योंकि उसके पास करिश्मा, पर्सनालिटी, करिश्मा और ग्रेटनेस थी, उसी से ही वो एडमिनिस्ट्रेटर इन सब जगहों पर एडमिनिस्ट्रेशन करते थे। लेकिन बाद में अशोका के बाद उसके किसी भी पुत्र में उतनी ऐसी कैपेबिलिटी नहीं थी कि वो इन सब है उसको यूनाइटेड रख सके। इसीलिए भी छोटी छोटी जगहों पर जो लोकल पॉलिटिक्स है, खास पर देखे तो कंधार है, पंजाब वाला जो एरिया है वहाँ पर, और साथ ही साथ दूसरे छोटे-छोटे जो किंगडम्स है, और अशोक की मृत्यु के बाद ये जो कलिंग है वो भी Maurya Empire से अलग हो गया। साथ ही साथ जो दूसरे हैं छोटे-छोटे किंगडम्स वो भी अशोका की मृत्यु के बाद अलग हो गए। तो ये भी एक जो कारण है वो माना जाता है, क्योंकि पाटलिपुत्र में अब उसके उतनी कैपेबिलिटी नहीं थी कि वो दूसरों के ऊपर ये पकड़ रख सके। और उसके बाद एक थियोरी ये भी दी जाती है कि ब्राह्मणिकल रिवोल्ट हुआ था, क्योंकि अब देखें तो ये जो थियोरी है वो महामहोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री है, वो भी इस थियोरी की वो वकालत करते हैं। उनका कहना है कि अशोका की जो धम्म पॉलिसी हुई उससे जो ब्राह्मण जो पहले का जो जो वैदिक धर्म है उसके ऊपर ज़्यादा प्रभाव पड़ा, ब्राह्मणों के ऊपर ज़्यादा प्रभाव पड़ा, ऐसा उनका कहना है। लेकिन उनका ये मानना है कि धम्म पॉलिसी से जो स्टेट का पूरा का पूरा जो नेचर है वो बदल गया, क्योंकि बुद्ध धर्म है वो अब फोकस में आ गया और जो ब्राह्मण धर्म है या फिर वैदिक धर्म है वो बैकग्राउंड में चला गया। तो इसी से ही ब्राह्मण है उन्होंने रिवोल्ट कर दिया। लेकिन कुछ ऐसे हिस्टोरियंस है जिसमें आर के मुखर्जी है, एच सी रायचौधरी है, नीलकंठ शास्त्री और रोमिला थापर, ये सब है वो एस पी शास्त्री से डिसएग्री होते हैं, क्योंकि कभी भी ऐसी ऐसी इंस्क्रिप्शन में पाया नहीं गया है कि जो सोर्सेज है उसमें पाया नहीं हो गया है कि अशोक है उसने ब्राह्मणों के साथ और दूसरे धर्म के जो ब्राह्मण धर्म है उसके साथ उन्होंने कोई भी ऐसी गलत जो तरीके से उनको ट्रीट किया है वो कहीं पर भी ऐसा पाया नहीं गया है। और कुछ जगहों पर तो ब्राह्मण है उनको हाई रैंकिंग में ही दिया गया है। उसका उदाहरण है मौर्य साम्राज्य की जो आर्मी है उसका कम, उसके कमांडर के रूप में पुष्यमित्र शुंग को नियुक्त किया गया था। ये जो पुष्यमित्र शुंग है वो है वो एक ब्राह्मण ही है। तो ये थियरी है महामहोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री की, वो उतनी रिलेवेंट नहीं रहती है। साथ ही साथ अब देखें तो ये जो थियरी है उसमें भी उसने, उन्होंने कहा है कि जो एनिमल सेक्रीफाइसेस और रिचुअल्स और ये सब जो होता था उससे ही जो ब्राह्मणिकल रिवोल्ट है उसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन वो भी उतनी गलत है क्योंकि ये जो नॉन वायलेंस की पॉलिसी और एनिमल सेक्रीफाइसेस है उनको बंद करने के लिए उपनिषद है, उसमें भी काफ़ी ऐसे जो उपनिषद है उसमें लिखा गया है कि जो उपनिषद है ये एनिमल सेक्रीफाइसेस है वो बंद होने चाहिए। साथ ही साथ ये जो नॉन वायलेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो वेद और काफ़ी जो उपनिषद है उसमें भी लिखा गया है। और साथ ही साथ ये जो पुष्यमित्र शुंग का ये जो कू कहते हैं उसको भी एक जो कारण मानते हैं, क्योंकि जो आखिरी जो मौर्य था वो इतना उतना वीक हो गया था, क्योंकि उस वक्त जो हमारी जो बॉर्डर है वहाँ पर कुछ ऐसे जो ग्रीक राजा थे वो इंडिया के ऊपर अटैक करना चाहते थे, लेकिन जो पुष्यमित्र शुंग है वो उसने जो बृहद्रथ है वो तब राज कर रहा था, लेकिन वो सिर्फ नाम का ही राजा था क्योंकि उसके पास कोई उतनी पावर नहीं थी। लेकिन पुष्यमित्र शुंग है वो उतना कैपेबल था कि वो इन सब इन्वेजन को झेल सके। तो हुआ भी ऐसा कि पुष्यमित्र शुंग ने एक कू कर लिया और मगध साम्राज्य है उसका जो पूरा का पूरा जो साम्राज्य है वो अपने उसकी बागडोर अपने हाथ में ले ली। तो आप ये भी नहीं कह सकते कि जो ब्राह्मणिकल रिवोल्ट हुआ था उसी से ही ये जो मौर्य साम्राज्य है उसका ये पतन हुआ था। तो ये सब जो कारण है वो दिए गए हैं कि उसमें पहला कारण है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी है उससे उसका पतन हुआ है, और अशोका की जो धम्म पॉलिसी है, शांति लक्ष्य पॉलिसी, पैसिफिस्ट पॉलिसी, उससे उसका पतन हुआ है। ये भी एक जो कारण है वो माना जाता है। साथ ही जो इकोनॉमिक पॉलिसी, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी है और जो लोकल पॉलिटिक्स है, इन सब बातों से ही एक जो जिस निकलता है कि जो मौर्य साम्राज्य का पतन है उसमें प्रमुख जो कारण है उसमें आर्मी को अवॉइड करना और जो पैसिफिस्ट पॉलिसी है, और साथ ही साथ दूसरा कारण है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव है उसमें उतनी पकड़ नहीं रही, तो इसीलिए भी जो मौर्य साम्राज्य है, माइटी मौर्य साम्राज्य, वो छोटे-छोटे टुकड़ों में बट गया। और साथ ही साथ भारत के इतिहास का एक जो सुवर्ण पन्ना आप कह सकते हैं वो भी मौर्य साम्राज्य के पतन और अशोका की मृत्यु के साथ ही ये जो है वो शुरू हो गया। और साथ ही साथ उसके बाद जो छोटे-छोटे जो साम्राज्य है उसका जो दौर है वो शुरू हो गया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये जो वीडियो पूरा का पूरा जो वीडियो लेक्चर है वो अच्छा लगा होगा।